Hey guys welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys आपको मैं बता दूं कि ये तैयारियां किस लिए चल रही है। तो uh, ये तैयारियां चल रही है पहली संक्रांति के लिए, Bhabhi की नहीं Bhabhi की ये पहली संक्रांत है, तो इसी वजह से ये तैयारियां चल रही है। और ये हम लोग बना रहे हैं, इसे बोलते हैं मराठी में हलव्याचे दागिने, बट हिंदी में क्या बोलते हैं इसे मुझे नहीं पता। ये आपको दिख रहा है वाइट वाइट जो दाने दिख रहे हैं वाइट वाइट, इसके ही ज्वेलरी बनाई जाती है, तो उसे हलव्याचे दागिने बोलते हैं। और यही हम लोग बनाने वाले हैं अभी घर पे। एक्चुअली हम लोग बाहर गए थे, मार्केट में गए थे वैसे देखने के लिए, बट मुझे इतना पसंद नहीं आया, तो इसी वजह से इतने अच्छे नहीं लगे। तो मैंने क्या किया कि ये सारी चीज़ें हम लोग घर पे लेके आए और इसकी हम लोग ज्वेलरी बनाने वाले हैं घर पे ही। बहुत सुंदर दिखती है, जैसे हल्दी में नहीं होती है वैसे ही ज्वेलरी हम लोग घर पे बनाने वाले हैं। तो आगे आप देख लेना कि कैसे ज्वेलरी बनाने वाले हैं हम लोग। और ये हमारे साइड में कल्चर है, हमारे साइड का मतलब मराठी कल्चर है कि पहली संक्रांति जो होती है ना, तो उसमें ये ज्वेलरी बनाई जाती है, वो पहनी जाती है, और बाकी जो जो भी होता है वो आपको आगे देखने के लिए मिल जाएगा। तो यही हम लोग करने वाले हैं अभी। सबसे पहले हम लोगों ने स्टार्ट किया था, मतलब कल्याणी की ये बहन है, आ, मतलब मेरी जो बड़ी Bhabhi है उसकी बहन है शिवानी, और मैं, तो हम दोनों बैठ गए थे पहले। एक्चुअली सब लोग नीचे काम कर रहे थे, इसी वजह से दूसरे दिन का ये program था ना, तो इसीलिए सब लोग कामों में लगे हुए थे। तो हम लोगों ने सोचा चलो हम लोग खाली बैठे हैं तो हम लोग ये कर लेते हैं, मतलब स्टार्ट तो भी कर देते हैं। तो इसी वजह से हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया था। उसके बाद कल्याणी आई, उसके बाद फिर दीपाली आई। दीपाली मेरी सबसे छोटी Bhabhi है और बड़ी Bhabhi का नाम कल्याणी है, तो आपको अगर नहीं पता है तो बता दूँ। और फिर उन्होंने भी बनाना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि बहुत टाइम लगता है इस चीज़ को, और घर पे बनाने के लिए तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम हम लोग बना रहे थे तो इसी वजह से आइडिया भी नहीं थी। हम लोग इधर उधर से आइडिया ले रहे थे, वैसे जैसे कि मोबाइल में पिक देख रहे थे और फिर हमारे दिल से कुछ डाल रहे थे, तो ऐसे करके हम लोगों ने बनाया, ये ज्वेलरी बनाई और बहुत सुंदर ज्वेलरी बनी थी घर पर, क्योंकि जैसी मुझे चाहिए थी ना वैसी मिल ही नहीं रही थी, बहुत पतली पतली सी मिल रही थी। और दीपाली ने कुछ पिक्स भी दिखाए थे मुझे, तो उसमें से कुछ आइडिया ली थी मैंने, और फिर हम लोगों ने अपना दिमाग लगाया, तो उसमें से हम लोगों ने किया वो। बाद में कल्याणी आई, कल्याणी ने अपना दिमाग लगाया, तो ऐसे करके हम लोगों ने सबके दिमाग मिला के हम लोगों ने ये ज्वेलरी बनाई थी और बहुत ही ज़्यादा सुंदर बनी थी ज्वेलरी। आप आगे देख लेना। नेक्स्ट डे ये ज्वेलरी दीपाली पहनने वाली है। और हाँ, मैंने कम्युनिटी पे पोस्ट भी डाला था, उस पर भी आपने देख ली होंगी, बट जिन्होंने जिन्होंने नहीं देखी वो आप आगे देख लेना Vlog में। और बस यहाँ पर हम लोग वही चल रहा है हमारा। और अभी कल्याणी आ गई है, तो कल्याणी अपना दिमाग लगा रही है, मतलब उसने पत्रिका ली है, पुरानी वाली पत्रिका थी हमारे यहाँ पे, कार्ड था शादी का, तो वो लेके वो काट रही है, अच्छे से शेप दे रही है उसे और जैसे जैसे उसको चाहिए था वैसे वैसे और वो शेप दे के फिर वो बनाएगी, अभी उसका दिमाग लगाएगी। तो बड़ा वाला नेकलेस और कमर बेल्ट और सब कुछ हमने बनाया था, बहुत ही सुंदर बनाया था। और बस यही बनाया, बनाने के लिए लग गए थे। रात को बहुत टाइम हो गया था यार, मतलब जैसे कि हम लोगों ने सब कुछ काम ख़त्म किया, मतलब हम लोगों ने नहीं, मैंने तो कुछ नहीं किया क्योंकि मुझे थोड़ा सा आ, मतलब लो फील हो रहा था इसी वजह से। और कल्याणी और दीपाली अपने अपने कामों में लगे थे नीचे, तो इसीलिए वो थोड़े से लेट हो गए ऊपर आने के लिए। और फिर आ, हम लोगों को बहुत ज़्यादा लेट हो गया था यही ज्वेलरी बनाने के लिए। उसके बाद हम लोगों ने फेशियल वगैरह किया, डिटैन फेशियल, क्योंकि हम लोग देख रहे हो आप कितने ज़्यादा थके थके से लग रहे हैं और बहुत ज़्यादा टैन हो गए थे क्योंकि समुद्र की पानी की वजह से बहुत ही ज़्यादा टैनिंग हो गई थी। उसके बाद हम लोग डिटैन फेशियल किया है। एक्चुअली हम लोग जब बाहर गए थे ना, मतलब मार्केट गए थे ये सारी चीज़ें लाने, तभी हम लोग डिटैन फेशियल किट लेके आए थे क्योंकि किसी के पास नहीं थी डिटैन फेशियल किट और मैं भी नहीं लेके आई थी घर से, तो इसी वजह से फिर हम लोग डिटैन फेशियल किट लेके आए वी एल सी सी की और उससे हम लोगों ने फेशियल किया। दीपाली का भी मन नहीं था करने का फेशियल वगैरह क्योंकि वो भी बहुत थकी हुई थी और उसकी भी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं लग रही थी, कल्याणी की भी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं लग रही थी। दीपाली तो आते ही हॉस्पिटल चली गई थी और फिर उसे थोड़ा सा ठीक लगने लगा था। उसके बाद कल्याणी भी हॉस्पिटल गई और मैं ही जाना बाकी था, मतलब मैं ही वेट कर रही थी सिर्फ। मेरे भी तबीयत बाद में ख़राब हो गई तो मैं मुझे भी जाना ही पड़ा हॉस्पिटल, क्योंकि उधर गए थे तो ट्रैवलिंग ट्रैवलिंग की वजह से बहुत ज़्यादा मतलब नींद वगैरह पूरी नहीं हो रही थी और खाने पीने के लिए भी मतलब सही टाइम नहीं था खाने का, तो इसी वजह से हमारी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी उधर से आने के बाद। और मेरा तो बहुत ही ज़्यादा हो गया था, मतलब मेरा तो मन ही नहीं कर रहा था कुछ करने का। तो यहाँ पर कल्याणी बना रही है रंगोली और बहुत अच्छी रंगोली बनाई थी उसने, बाद में आप देख लेना, बहुत सुंदर रंगोली बनाई थी। और हमारे साइड में ऐसी साड़ी वाली रंगोली बनाते हैं, जैसे पैठनी होती है तो पैठनी का पल्लू जो होता है उस टाइप की रंगोली बनाते हैं इस हल्दी कुमकुम के program में, तो इस वजह से वो वही बना रही थी। और ये कल्याणी ने रंगोली बनाई, उसके बाद नीचे भी रंगोलियाँ उसने ही बनाई, सारी रंगोलियाँ और उसके बाद फ्लावर डेकोरेशन ये सब कुछ कल्याणी ने किया। और नीचे का जो था मतलब जैसे कि बाकी का जो संभालना था वो दीपाली ने किया। उसके बाद उसके घर के मेहमान भी आ गए थे, मतलब जैसे कि उसकी मम्मी, उसकी मामी और उसकी बहन, ये सब आ गए थे, तो इसी वजह से उनको संभालना, उनको जो कुछ चाहिए वो देना, ये सब कुछ दीपाली ने हैंडल किया। और कल्याणी ने फिर ऊपर कर का ज़्यादा सब कुछ संभाल लिया। और खाना बनाने के लिए तो आ, मतलब वो जो लेडीज़ होती है वही आई थी, तो फिर उन्होंने खाना बनाया था। तो यहाँ पर खाने में आपको मैं दिखा दूँगी, ये एक्चुअली <laughs> मैंने पहले शूट नहीं किया, उसके बाद मुझे याद आया कि मुझे शूट करना है, थोड़ा सा आपको दिखा दूँ कि क्या-क्या था खाने में। यहाँ पर सभी का खाना हो गया था, उसके बाद लास्ट में हम लोग घर वाले ही बचे थे, तो घर वालों का खाना हो रहा है यहाँ पे। तो बस यहाँ पर दाल चावल ये रबड़ी है, उसके बाद पकौड़े, पापड़ और कढ़ी, ये सब चीज़ें थी। और बस खाना खा लेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको रंगोली वगैरह दिखा देती हूँ आगे कि कल्याणी ने रंगोली वगैरह कैसे बनाई, सब कुछ डेकोरेशन कैसे किया। तो यहाँ पर ये वाली रंगोली कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर लिखा है तिड़गुड़ घ्या और गोड़ गोड़ बोला। मीन्स क्या बोलते हैं, तिड़गुड़ लो और मीठा मीठा बोलो, ये इसका मतलब है। और यहाँ पर सीढ़ियों पे चढ़ते हैं तो ये कॉर्नर्स आता है तो ये कॉर्नर्स में भी आ, मतलब उसने बहुत अच्छी रंगोली बनाई थी कल्याणी ने। और बस यहाँ पर फ्लावर डेकोरेशन किया था, फ्लावर से ये रंगोली बनाई थी और उसके बाद यहाँ अंदर भी बहुत अच्छा डेकोरेशन किया उसने। एक्चुअली सब लोग थके हुए थे बट सब लोगों ने ऐसा दिखाया नहीं किसी ने भी कि थके हुए करके। बट मैं तो मेरा तो मेरी तबीयत तो स्टार्ट हो गई थी मतलब ये लोग तो हॉस्पिटल गए थे बट मेरी तबीयत ठीक हुई ही नहीं थी, इस वजह से मेरा कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा था। तो एक्चुअली यहाँ पर हॉल डेकोरेशन इस तरह से किया है, मतलब घर पे ही किया था ये program. तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये ऐसे पतंगे लगाई जाती है और हमारे साइड का जैसे program होता है ना वो दिखा रही हूँ आपको। पहला संक्रांति का program है ये Bhabhi का, नई Bhabhi का। ऐसे ही होता है हमारे साइड में, मतलब ऐसे डेकोरेशन वगैरह करते हैं, फ्लावर डेकोरेशन करते हैं, और भी कुछ होता है बट ये हमारा जैसे कि थक के आ गए थे हम लोग उधर से और फिर हमें करना भी था ये program अच्छे से, तो इसीलिए ये थोड़ा सा कम किया बट फिर भी अच्छे से हुआ। हम लोगों ने ऐसे सोचा भी नहीं था कि हम लोग इतना कैपेसिटी हमारी होगी और हम लोग इतना कर पाएंगे, बट बहुत अच्छे से program हुआ। और यहाँ पर ये वाली रंगोली, पत्ते वाली रंगोली बनाई थी कल्याणी ने ही, सब कुछ कल्याणी ने ही डेकोरेशन किया था और उसको हेल्प की थी मेरे भाई ने, मतलब जो मासी का बेटा है उसने। और यहाँ पर आ, वो पार्लर वाली आ गई थी, मतलब जो पार्लर वाली दीदी है वो आ गई थी, जिसने दीपाली का शादी का मेकअप किया था। और शादी का मेकअप, अगर आपने शादी का Vlog देखा है तो आपको पता ही होगा दीपाली का मेकअप कैसा हुआ था। अगर नहीं देखा है तो जल्दी से जाके देख लीजिए, बहुत अच्छे अच्छे Vlog है शादी के भाई के, तो आपको बहुत अच्छे लगने वाला है। और यहाँ पर वही हेयर स्टाइल चल रही है। एक्चुअली इनको हमने इस बार वो मेकअप वगैरह के लिए नहीं बुलाया था, सिर्फ हेयर स्टाइल के लिए बुलाया था और सब लोगों की हेयर स्टाइल इन्होंने बना के दी थी। और दीपाली कैसी लग रही है ज़रूर कमेंट करके बताना। एक्चुअली मैंने मेकअप किया है उसका और हेयर स्टाइल ये वाली दीदी ने बना के दी है, तो सबकी हेयर स्टाइल इन्होंने बना के दी थी। और फिर आपको मैं बाद में दिखा दूंगी कि मेरे हेयर स्टाइल कैसे हुई थी, क्योंकि मैंने बहुत लास्ट में मतलब लेट हेयर स्टाइल की। और उसके बाद हम लोगों ने आ, मतलब program, एक्चुअली मैं program में भी नहीं थी, मैं मतलब मेरा मन ही नहीं कर रहा था। तो दीपाली वही दिखा रही थी कि क्या क्या मतलब पहनूँ, क्या क्या करूँ। तो दीपाली का मेकअप मैंने आ, करके दिया था, तो कैसा लग रहा है ज़रूर कमेंट करके बताना। और ये वाली रंगोली मेरे बड़ी Bhabhi ने बनाई थी, मतलब बड़े पापा के बहू ने, तो कैसे लग रही है वो भी ज़रूर कमेंट करके बताना। यहाँ पर program स्टार्ट हो गया है और दीपाली की मम्मी, दीपाली की आ, मतलब दीदी जो है वो बड़ी दीदी, सब लोग आ, मम्मी के पैर वगैरह धोएंगे। तो यहाँ पर बोलते हैं ना समधन समधन का program होता है ये। तो जैसे समधन समधन के पैर धोती है, उसके बाद आ, मतलब उनको जो भी दिया जाता है वो देते हैं। तो यहाँ पर अभी अभी ये दीपाली का पहली संक्रांति का program है, तो इसी वजह से दीपाली ये वान दे रही है, मतलब इसे वान बोलते हैं, कुछ चीज़ दी जाती है और ओटी भरते हैं तो ये दिया जाता है। और यहाँ पर हल्दी कुमकुम लगा रही है कल्याणी। तो ये सब कुछ हो रहा है, मतलब बहुत सारी लेडीज़ थी, इसी वजह से एक हैंडल नहीं कर पाती, इसी वजह से ये ना कल्याणी हल्दी कुमकुम लगा रही थी और वो ओटी भर रही थी दीपाली। तो इसी वजह से इन दोनों ने वो program हैंडल कर लिया सब कुछ। और फिर लास्ट में इन लोगों को नाश्ता दिया, मतलब लेडीज़ को। तो नाश्ते में भी बता दूँ, नाश्ता मैं शूट नहीं कर पाई, बट नाश्ते में बता दूँ आपको क्या क्या था। नाश्ते में कचौरी थी और मटकी थी, तो ये नाश्ते में था। और यहाँ पर दीपाली और मेरा जो भाई है छोटा वाला, इसका नाम विवेक है, तो ये बैठ गया है। ऑक्शन होगा और उसके बाद इनको जो दिया जाएगा वो दे देंगे, मतलब दीपाली की मम्मी है ये, तो उसके लिए जो जो लाया है दीपाली के लिए वो सब कुछ देगी उसकी मम्मी उसे, और जमाई के लिए जो भी लाया है तो वो जमाई को देगी। तो ये सब कुछ यहाँ पर होता है। और उसके बाद फिर हमारा program स्टार्ट होगा, जैसे कि बाकी के लेडीज़ का। तो वो पैर धोने का program होता है हमारी साइड में, तो वो program आप आगे देख लेना। और दोनों की जोड़ी कैसी लग रही है ज़रूर कमेंट करके बताना। आ, मतलब हमारी साइड में ब्लैक ही पहनते हैं, तो इसी वजह से उसने भी ब्लैक पहना है और भाई ने भी ब्लैक पहना है। भाई का कुर्ता उसकी मम्मी लेके आई थी और ये वाली साड़ी मेरी मम्मी ने ली थी और उसकी मम्मी ग्रीन साड़ी लेके आई थी। वैसे ब्लैक का मान है, मतलब ब्लैक लेके आते हैं, बट उसकी मम्मी ने ग्रीन लेके आई थी और ये मेरी मम्मी ने उसके लिए ली थी। एक्चुअली जब Bhabhi उस टाइम I थी मेरे घर पे, कब, जब न्यू ईयर का program था, मतलब हमारे घर पे जब न्यू ईयर की पार्टी थी, उस टाइम जब Bhabhi आई थी उसी टाइम मैंने ये उसके लिए साड़ी ली थी वहाँ से ही, अमरावती से। तो ये मेरी चॉइस है, कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताना मुझे। और अभी ये मेरा चल रहा है, अभी आ गई हूँ मैं, मेरी एंट्री हो गई है, अब तक मैं आई नहीं थी। एक्चुअली मेरा मेकअप करने का मन नहीं था, मेरा हेयर स्टाइल बनाने का मन नहीं था, तबीयत ख़राब थी इसी वजह से, बट कैसे तैसे मैंने कर लिया और उसके बाद आ गई यहाँ पे, program अटेंड किया। और यहाँ पर सब लोग कैसे लग रहे हैं ज़रूर बताना। तो बस यहाँ पर अभी ये कल्याणी की मम्मी है, तो सबका हो गया है। कल्याणी की मम्मी आई थी, कल्याणी की मम्मी ने भी जो आ, सब लेडीज़ ने किया ना, जैसे कि तिलगुड़ देते हैं, उसके बाद ओटी भरते हैं, तो ये सब कुछ कल्याणी की मम्मी भी करेगी सबका, मतलब जो घर की लेडीज़ है वो। और उसके बाद ये मेरी सबसे बड़ी Bhabhi है, मतलब जो बैठी है वो कल्याणी की मम्मी जो इसे कर रही है, और ये बीच वाली Bhabhi है। और उसके बाद मेरी नानी से आप I think मिले नहीं होंगे, तो अभी आप मेरी नानी से भी मिल लीजिए। तो ये मेरी नानी है जिसे कल्याणी की मम्मी ओटी दे रही है। तो नानी से मैंने इससे पहले पता नहीं मिलवाया नहीं मिलवाया आपको, बट अभी मिल लीजिए आप। ये मेरी मम्मी की मम्मी है। और बस यहाँ पर ये सब सब लोगों को दिया जाता है ऐसे, जिसे वान बोलते हैं, मतलब कल्याणी की मम्मी सब लोगों की ओटी भरेंगी जो, जो घर की लेडीज़ है। और फिर उनको बांधने की। और यहाँ पर पैर धोने का program होता है हमारे साइड में। तो ये पैर धो रही है दीपाली मेरे, मतलब पहले दीपाली ने मम्मी के भी पैर धोए दीपाली ने, और उसके बाद मेरे भी धोए वैसे। तो ननद का और सास का मान होता है ये। वैसे ये जो पैर धोने का program होता है वो बड़ों के धोए जाते हैं, जैसे कि अभी दीपाली सबसे छोटी है तो वो सबके धोएगी। जो जो उसकी जिठानियाँ हैं या उसकी सास है या ननद है, तो ननद तो मैं अकेली हूँ, मतलब एक ननद है बट वो नहीं आई थी। और यहाँ पर सब लोग घर के ही थे अभी, मतलब जो कॉलोनी वाली लेडीज़ है वो चली गई थी, अभी घर का ही program चल रहा है ये। तो बस दीपाली मेरे पैर धोएगी, उसके बाद आ, मतलब मम्मी के धोएगी, ये सब कुछ यहाँ पर चल रहा है। तो ये सब कुछ होगा। और हाँ, trip से आने के बाद तो सभी लोग बहुत ज़्यादा थक गए थे, बट दीपाली थोड़ी सी फ्रेश इसीलिए लग रही थी क्योंकि दीपाली का पहला ये फंक्शन था और दीपाली को खुश दिखना ही था, क्योंकि वो वो भी बहुत थकी हुई थी, उसका भी उसकी भी तबीयत ख़राब थी। वो तो आते ही हॉस्पिटल गई, उसके बाद फिर आ, उसमें थोड़ी सी एनर्जी आई तो वो ये सब program वगैरह उसका हो रहा है अच्छे से। और हमें तो एनर्जी नहीं थी, मुझमें तो बिल्कुल भी नहीं थी, कल्याणी में भी थोड़ी सी आ गई थी बाद में एनर्जी। और हाँ, किसी ने मुझे ये भी पूछा था कि मतलब बहुत से ऐसे कमेंट थे कि आपकी trip के लिए कितना खर्चा आया है। तो trip के लिए खर्चा आपको बता दूँ, पर पर्सन हम लोगों ने टेन थाउजेंड खर्चा एक आ, मतलब मेरे भाई के पास, पूना वाले भाई के पास जमा कर दिया था और फिर सारा खर्चा उसी ने किया। मतलब हम लोगों ने पर पर्सन टेन थाउजेंड रुपीज़ उसको दे दिए थे। और जैसे बच्चों का है ना, तो बच्चों का जैसे मेरा अद्विक और माही है, तो अद्विक का और माही का हमने फाइव फाइव थाउजेंड दिया था। तो ऐसे जमा कर दिए थे हमने पैसे वहाँ पे, मतलब उसके पास जमा कर दिए थे। और उसके बाद उसने सारा खर्चा किया, मतलब एक भी जगह पे हमें खुद का खर्चा करना नहीं पड़ा। उसने सारा खर्चा वाटर स्पोर्ट्स लेके सब कुछ उसने ही खर्चा किया वहाँ पे। और उसमें से भी कुछ बच गए थे तो फिर उसने आने के बाद रिटर्न कर दिए सबको। तो ये आ, मतलब हमें खर्चा हुआ, थोड़ा से ज़्यादा नहीं बचे थे, कैसे टू थाउजेंड वगैरह ही बचे थे, मतलब एक एक के लिए। तो इसी वजह से हम उसने फिर वो रिटर्न कर दिए थे। और हम लोगों ने थोड़ा सा ज़्यादा ही जमा इसी वजह से किए थे कि बाद में प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए हम लोगों ने थोड़े से ज़्यादा ही जमा किए थे। और हम लोगों के वो तेरह चौदह जने थे ना, तो इसी वजह से आ, मतलब अच्छे से हम हमें तो ऐसा लग रहा है कि हमें थोड़ा सा कम खर्चा आया, ज़्यादा लोग थे इसी वजह से। I hope आपकी नाराज़गी अभी निकल गई होंगी, क्योंकि बहुत से लोग नाराज़ हो गए थे कि मैंने खर्चा नहीं बता रही हूँ। मैं एक्चुअली मैं भूल जा रही थी, जब भी वीडियो एडिट करती थी ना तब भूल जाती थी कि यार आ, मतलब आपकी ये कमेंट का मुझे रिप्लाई भी करना है। ऐसे ही होता है मेरे साथ हमेशा, कुछ कमेंट आप करते हो ना तो उसका रिप्लाई करना मैं भूल जाती हूँ कभी कभी। तो बस यही था, बाकी कुछ नहीं था। मुझे ऐसा नहीं था कि मुझे आपको खर्चा नहीं बताना है करके। और हाँ, Bhabhi और भाई कैसे लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। यहाँ का पिक मैंने कम्युनिटी पे अपलोड किया था और आपने वो अगर नहीं देखा है तो देख लीजिए जल्दी से, यही पिक था वो यहाँ का ही। तो बस ज्वेलरी आपने देख ली, Bhabhi देख ली, Bhabhi की साड़ी देख ली, आ, कैसी लग रही है ज़रूर बताना। ब्लैक कलर की साड़ी में और भी ज़्यादा अच्छी लग रही थी वो। तो बस यही program है आज का, और program बहुत अच्छे से हुआ और बहुत अच्छे से सब कुछ हुआ। तो चलिए फिर I hope आपको ये आ, मतलब पहली Bhabhi की संक्रांत अच्छी लगी होंगी, मतलब ये वाला program अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। इसके साथ मेरे तो और चैनल है, आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और हाँ, जब आप सब्सक्राइब करते हो ना, उसके बाद जो में एक बेल आइकॉन आता है उसको क्लिक करना मत भूलिएगा। उस पर ऑल पे क्लिक करोगे तो आपको सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल जाएगी सबसे पहले, और इसे आप सबसे पहले देख पाओगे। और हाँ, मैंने इंस्टा का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप इंस्टा पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट Vlog में। Till then bye bye, take care and love you all, bye.